देख रहा बही चौप इधर जरा ध्यान तो दे बही बाई साब कलो है क्या हो गहा है बही ये तो देख भई, कैसे लग रही है तुझे बाई किस बात की टेंचन है बाई साब फिर भी यार इत्ते बड़ी है बाई काहां से मिल गई तुझे अब यार मैं ऐसी टहल रहा था साइमन की शॉप क्या जू बाजू और वहाँ पर मुझे यह मस्ती बाइक देखी मेरे पास पैसे थे नहीं मैं आया गर पे मैंने मैजिकल पेंडिंग पेट फर ड्रो करें पैसे और लेकर आगया यह बाइक बाज साब यार मस्त है भाई भाई वो तो पता ही है मुझे जरा मेरे को चलाने देगा भाई बिल्कुल भी नहीं बै ऐसी क्यों बात कर रहा है यार कल भाई यह बाईक मेरी है और पैसे भी मैंने ड्रो किये थे और मैं ही लेकर आया हूँ इसलिए भाई तेरे को यह बाईक बिल्कुल ने मिलेगी बै यार भाई प्लीज कल भी यार एक बार तो चलाने दे परना बहुत जादा गलत हो जाएगा पै कुछ गलत नहीं होगा भाई तो टेंशन मतले मेरी क्या मस्त भाईक है यार मज़ा ही आगे इस वाली बाईक को चलाने में भाई साब कल भाई बहुत जादा गलत हो रहा ही है पै कुछ गलत नहीं हो रहा है यार ओहो क्या खुबसूरत लग रही है यार या वाली बाईक भाई उपर से आवाज सुनो तुम लोग एक बार बाईक की ये देखो भाई इसकी अवाज protective का क्भई पेड का लोग जानता हूँ ये खलू भाई ड कर आया है लेकिन भाई मेर को बिल्कुल भी टच बीनी करने दे रहा ही है इसलिए गुसे में मैं अब इसकी पूरी पूरी बाईकी गायब करने वाला हूँ मेरे को तो टच नहीं करने देगा कल्वे अब देख मैं क्या करता हूँ काई जार मैं इसकी भाई सच में पूरी आज बाईकी गयाप कर दूँगा यह लो भाई यह ऐसी कुछ इसकी फालतू की बाईक है मेरे को जादा कुछ खास नहीं लगी वो तो बस ऐसी मैंने थोड़ी बहुत तारीफ कर दी उतने पर भाई घमंड में आगय है तो अब देखो मैं क्या करता हूँ यह हो गई कल्वे की बाईक रेड़ी ठीक है भाई अब इसमें बस कलर बढ़ना बाकी है यह हो गया रेड कलर इदर भी रेड और यह हो गया इसकी ब्लैक सीट और यह इसके ब्लैक पई है बाईक के लो भाई अब देखना मैं क्या करता हूँ भाई साब मेरे सामने चमकायागा तू बाईक है बेकल वे यह है फ्रेंकलिन्स बाईक ये रेजरा ली मैने और रहेजर को किया पड़ा और ले मेरे को चिड़ेगा तू आपक्सरे बाइक मैंने कर ली गायब let's go क्या खुबसूरत बाइक है यार ओ हो क्या मस्त बाइक ले आया हूं मैं बाइक कहा गई फिट वह बाइक कहा गई यार चौप भाई तुने बाइक देखी बैक कौन सी बाइक बाइक कर लोए वह जो तु लेकर आया था हां कहा गई वो बता नही भाई बाइक तो अभी मेरे सामने थी यह तुर्य पई हैं उसके मतलब टायर के निशान अरे पाईक कहा गई मेरी यार मैं न्युक्ष्ट लॉख कर लोग बाइक में जाकर बता यार broken जाक्र में बताने क्या बाइक बताना मैं विताब्रांत थोडी मेय हुआ डाली लेकिन म बच्चे तू तू यह फाल दू के हरकते क्यों करता है यार इतनी मुश्किल से मैं वह बाइक लेकर रहा था था भाई तूने मेरे को भाई को टच कैसे नहीं करने दिया चलाने कैसे नहीं दिया इसलिए भाई पूरी भाई की गाइब कर दी मैंने यह चौप का बच्चा तो वापस तो आनी सकती हाँ में ड्रॉ कर सकता हूं बट जब रही करने के तो वाईक ड्रॉ करने से सच्छा टैंक वह करे वही तो यह मैं बहए क्योंस एक टैंक ड्रॉ करें हाँ गयर सच्छमा चलू लोग गयज एक टैंक ड्रॉ करते हैं और दीखते हैं वह तेंक ह которого या sewing के अंदर पावर्स होती है लेट्स दू दिस गाइस एक मस्त सा बहतरी इंसा अपनी मर्जी से पुरा डिजाइन विजाइन उसको लगाएंगे एक तब मस्त बनाएंगे तो बस देखते जाओ लेट्स गो चलते हैं अपने ट्राइंग पैड की स्क्रीन पर अब टैंक बनाना शुरू करते हैं वैसे टैंक बनाना बहुत जादा मुश्किल का काम है यह चो को नहीं पता मैसमेर को कुछ भी लॉलने पारे में को कॉंसिए मैं भी तो बस बना एक संड़ाइगा टे siamo आइए ठीक बिल्कुल और इस को नीचे करते हैं हलका सा और फिर नीचे से तो यहां से एक कर्व जाएगा तो खुद बना हां तु चुपो जाब तू तो यह जाएगा पीछे वाला हिस्सा और यहां से एक और कर्व हम लोग लेने वाले हैं जो कि बहुत ज्यादा खुबसूरत लुक देगा अपने टैंक को और यह कर भी जाएगा बिलकुल एंट तक यह एक टैंक की जो नीचे वाली चेन नहीं होती जिस पर टैंक चलता है वह यह क्या बात है चेन भी ड्रॉ करेगा तु खुदी और क्या भाई हलके में ले रहा मुझे तु चॉप अब में टाइम आता है गाईज इसको ड्रॉ करने का जो थोड़ा से डिफिकल्ट होने वा थोड़ा सबर रक्स के बाद गया हम लोग जाएंगे इधर की साइड ले जाएंगे और इसको हलका सा और पुश करेंगे और यह फाइनली जो अल्मुस्ट रेडी होने वाला है तैंक के नीचे का पॉर्शन भाई अच्छा फिर ठीक है ती जल्दी वही तो कहूं टैंक कैस रेडी हो सकता है अब देखो गाई इसके बाद बारी आती है उपर जो तोप जहां से निकलेगी उस वाली जगह को ड्रॉ करने की और वही जगह में इस वक्ट ड्रॉ कर रहा हूं और भाई एक दम मस्त ड्रॉ करने वाला हूं मैं तुम लोग बस देखते जाओ एक दम खू खतरनाक लग रहा है यह तो अभी अभी टैंक का कुछ भी कंप्रीट ने हुआ है बट फिर भी गाई यह पहले से खतरनाक लगने लग गया है यह बीच में एक रो और इसके बाद यह टैंक का थोड़ा सा आगे वाला पॉर्शन कंप्रीट कर देते हैं और अब बनानी है व ड्रॉ करते हैं तो पहली बार सुना भई इसे लिए तो रहा हो पहली बार सुना इसलिए अपे लेकिन होती भी है कि नहीं होती नहीं है मुझे पता है भट डेफिनेट्ली वाइस गरने में क्या अधिकत है एक बंडा नीचे से यहां पर कहीं बैठ के इस तोप को कंट्रोल करेगा एक बंद है यहां से गन को कंट्रोल करेगा यह भी बात सही है यार कल वे तेरी इसलिए तो बना रहा हूं गन यह अल्मस्ट गन भी बस रैडी होने वाली है भाई आस तो टैंग मैंने लिटरली में जल्दी बना दिया पर टाइम लगे गाई इसके उपर कलर वगरा ब बढ़ो गई इस वाले कलर को ले लेते है और अब इस से डिजाइन मनाते है कुछ इस तरीके से पै ऐसे इसरी डिजाइन को तू कह रहा था बहुत बैतरीन मनाऊंगा मैं डिजाईन हाँ हाँ ठीक है और क्या ची यह है मैं टेंक में ओके और कुछ यहां से ऐसे ऐसे फिर कुछ इधर से गाइज इस तरीके से डिजाइन विजाइन भाई बढ़िया तो लग रहा है भाई डिजाइन चौप तू तो बेस्ती मार रहा है मेरी नहीं मतलब बढ़िया लग रहा है लेकिन तूने कुछ जादा ही तारिफ कर दी ती तो चुपो जाब इसमें कलर भरने दे मेरे को तब पता चलेगा तुझे असली डिजाइन का मतलब अब बनाते हैं इसके उपर तो इसके उपर तो आइधिंग ज्यादा कलाकारी करने की जुरूत नहीं है यह तो वैसी तोप है जहां से गोली निकलेगी तो यह तो जैसा भी ठीक ही है इधर थोड़ी बहुत कलाकारी कर देते हैं इसको वह इसाब चौप एक बर कलर भरने देवाई बहुत ही बहत लगने वाला टैंक तुम लोग ने आभी तक वीडियो को लाइक नहीं तो फटफ से वीडियो को लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करके बैल वाल यहां भी बलैक और इदर भी बलैक बिखंण और यहां पर घंट और और आगे की साइड हम लोग बढ़तीडएंगे बलैक या पटारीकशाईा बहीं ऊक्या हुद हूं था अप्मAccet को लोग रहा है तुमनों जाकर बताओ कर कमれた अ कैसा लेडियों हाँ गाइज अभी के विजो और कमेंट में उता है यार तुम लोगे ये टैंक कैसा लग रहा भाई मेरे को तो बहुत ही जादा बहतरी लग रहा अभी सही अभी बिल्कुल रेडी होने वाला है बस थोड़ी देर में जो गान है वो भी डेफिनेटली ब्लैक और ग्रे के ओके गाइज तो फाइनली काफी जादा मैनत के बाद जो टैंक है वो रेडी हो चुका है और अब बारी है गाइज इसे रियल लाइफ में लाने की जैसे कि तुम लोग देख सकते हो बहुत ही बैटरी न लग रहा भाई मेर को तो इसके लिए गाइज वीडियो को लाइक लाइक तो बनता है अभी अभी जाकर लाइक कर दो बाकी अब टैंक को लेकर आते हैं जरा हम लोग रियल लाइफ में लिख देता हूं यहाँ पर यह टैंक है कहीं हमारा कन्फीूज ना हो जाए मैजिकल पेंटिंग पैड अभी से लेकर आते हैं गाई लेट्स को थरी टू वाई चौप भाई देख रहा है तू तू तेरी यह तो बिलकुल एक्जेक्ट वैसा ही आ गया भाई जैसा मैंने ड्रॉ किया है एक्जेक्ट वैसा है कलर भाई वगेरा गन वगेरा सब कुछ आ गया भाई तूने जरा इसके अंदर चलते है यार यहां से एंट्री है और इस सबसे जादा अपनी बहतरिंग जो ड्रॉइंग लगती थी वो मॉंस्टर ट्रॉक वाली लगती थी पट आज गाईस मुझे यह टैंक वाली ड्रॉइंग लग रही है ओ बाई क्या मस्ता है यार गोले वोले तो दाग इसमें अच्छा हाँ गोले दाखता हो रुगजा रु बाई गन को कहां से कंट्रॉल करते हैं मेरे को इसमन्य आरा ओड़ भाई से कंट्रोल होगी पर जो भी यह तूप चलाएं कम से कम मेरे को बैटने दे तो jais कि तुम लोग देख सकते हो अरह भाई तो चलाने में दिक्कत हो रही है बाई चौप तू अंदर ही आ आ जा तो आ तुम लोग बता यार कैसा लग रहा है यह हमारा पहला ब्लास्ट ओ क्या था यह इसके अलावा गाइज यह दो बाइज टैंक की कैनन इसके अलावा और कोई आप्शन नहीं अचा कैनन इस शॉट कर सकते हैं और नौर्मली भी हम लोग गाड़ी को बिल्कुल कुछल के ब्लास चल रही गन को चलाने के लिए कहां जाना पड़ता है यार यह समझ नहीं आ रहा है मेरे को मेरे को सच में कोई आइडिया निए गन कहां से चलेगी और जो भी हो गाड़ी का क्या हमाल हो गया गाड़ी के पछे वह यह सब गये वह तरी भआई पावर फुल है यह टैंक तो बिलकुली क्या बहुत है यार क्या टैंक है कितना हैवी है यह आपर एक सामने गाड़ी हॉए गाड़ी बालो आज टो कहां भाग रहा होगे एक civी एक SUV के ऊपर जरह इस टैंक को चलाते हैं और अब यह तो ऐसी ब्लास्ट हो रही है गाड़ियां मैं तो चड़ा भी नहीं पा रहा है इनको उपर वो रही वो रही वो गाड़ी भाग रही तो तेरी ऐसी कि तैसी उड़ा दूँआ गाड़ी रुप जा तू तू महीं रुप इसके उपर इसके उपर चड़ाते हैं औरे चड़ जा टैंक चड़ाना बहुत मुश्किल है यार गाड़ियों को उपर यह वो गाड़ी को ब्लास्ट कर दिया तूम लोग यह टैंक कैसा लगा गाइस अभी कभी जाकर कमेंट में बताओ और अभी तक वीडियो को लाइक न यहाँ आज से ओन कर देना वाकि यहां पर क्या बंदे डर रहा है यार मेरे टैंक को देखके तरी ओधरी ओधरी या लेट्स गो एक साथ 4 ब्लास्ट होने वाले है रेडी हो जाओ भाई तेरी यह मस्त ब्लास्ट हो है मजा आगया देखके आगी गाई तुम लोग आज के व लोग इंपरेस करके या तो नहीं वीचे नहीं देना मिलने नेक्ट वाली वीडियो में तब तक करिए गुट पाई